Yes bank share FII और DII की लॉटरी लग गई। जी हाँ दोस्तों, बात करूंगा yes bank share की लेटेस्ट न्यूज़। जैसे आपको पता है yes bank आज ऑलमोस्ट सत्रह परसेंट के आसपास अप था और आपको पता है स्टॉक ऑलमोस्ट अपर सर्किट में क्लोज होने वाला था, राइट। ऑलमोस्ट भाई 350 मिलियन वॉल्यूम देखा गया है और उसमें से 16 करोड़ माल साफ हो गया। सीएनसी ऑर्डर में लोग घर लेके गए और लोग का मतलब है रिटेल से नहीं है, यहाँ पर FII और DII से है, ठीक है। क्योंकि दोस्तों अगर आप ध्यान से देखोगे, अभी आपको दिखाऊंगा चार्ट के माध्यम से, जब वो न्यूज़, आप एक तरह से न्यूज़ समझिए या अफवाह समझिए, राइट, जब वो न्यूज़ आई ये स्टॉक ऑलमोस्ट आपका 15 मिनट के अंदर ही 150 मिलियन का वॉल्यूम जनरेट हो गया। अगर आप लोगों ने स्टॉक को बाय नहीं किया, देखिए दोस्तों मुझे पता है इसमें दो प्रकार के निवेशक है, एक है जिन्होंने ऑलरेडी इन्वेस्टमेंट करा हुआ है तो उनके तो भैया लॉटरी लग गई है, लेकिन बहुत सारे लोग हैं जो नई इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं yes bank share में, तो मेरी उनके लिए एक सलाह रहेगी, एक एडवाइस रहेगी कि भाई जब तक स्टॉक आपका सत्रह रुपये के ऊपर नहीं जाता आप स्टॉक को बाय मत करना, मत करना, मत करना, ठीक है। अब ये स्टॉक बहुत दिनों तक यहीं घूमने वाला है इसी प्राइस के आसपास। अगर कल ये स्टॉक आज का हमारा डे हाई तोड़ देता है, जो आज का डे हाई है, तो डेफिनेटली स्टॉक का बाय करके होल्ड कर सकती हो लॉन्ग टर्म के। लॉन्ग टर्म का मतलब ये नहीं है कि स्टॉक हज़ार रुपये हो जाएगा, नहीं, आप वो होल्ड कर सकते हो बीस रुपये के लेवल्स के लिए, ठीक है, पच्चीस रुपये के लेवल्स के लिए। इससे ज़्यादा की उम्मीद अभी आप मत रखना स्टॉक से। तो मैं आपको दिखाता हूँ पहले yes bank की लेटेस्ट न्यूज़ और स्टॉक में आज क्या हलचल हुई थी, क्या किस न्यूज़ की वजह से स्टॉक में इतना बड़ा बवाल, इतना ज़्यादा वॉल्यूम जनरेट हो गया एक ही दिन में। तो दोस्तों देख सकते हो जो yes bank आज सत्रह परसेंट के आसपास क्लोजिंग करी है, अब था उसका दोस्तों रीजन एक दिखाया जा रहा है, बताया जा रहा है कि inclusion in Nifty next fifty index. दोस्तों जी हाँ, इस yes bank share को निफ्टी फिफ्टी का जो हमारा इंडेक्स है नेक्स्ट फिफ्टी वाला, उसके अंदर इंक्लूड किया जाएगा। अगर उसके अंदर इंक्लूड किया जाएगा तो डेफिनेटली फ्यूचर में ये भी आस लगाई जा रही है कि nifty 50 index का पार्ट हो सकता है, जो इस आर्टिकल के अंदर लिखा गया है। और साथ में देखो, अगर ये स्टॉक इस nifty 50 index में आएगा, देखिए नेक्स्ट 50 में आएगा, तो डेफिनेटली स्टॉक में वॉल्यूम बढ़ेगा। जो वॉल्यूम आपने आज देखा, ठीक है, इसमें जो बड़े निवेशक मतलब FII और DII का वो जाएगा, क्या फोकस जाएगा कि भाई हाँ ये स्टॉक अब Nifty Next50 के अंदर आ चुका है, तो डेफिनेटली स्टॉक को हम बाय करके चल सकते हैं, ठीक है। तो फ्यूचर में आपको सिर्फ स्टॉक में अब वॉल्यूम ज़्यादा दिखेगा, बस इतना फ़र्क है। ये मत सोचना कि कंपनी के प्रॉफिट अच्छे हो गए, नहीं, कंपनी के प्रॉफिट जो के त्यों हैं, कंपनी का जो एनपीए था जो का त्यों है, कंपनी का लोन जो था उतने का उतना ही है, कंपनी में जो बुरी खबरें थी वो सेम टू सेम है, उसमें कुछ इम्पैक्ट नहीं पड़ा है। इम्पैक्ट सिर्फ इतना पड़ा है कि nifty 50 स्टॉक में आ सकता है, ठीक है। अभी इंक्लूजन की खबरें आई है और स्टॉक में यही होता है, पहले खबर आती है उसके बाद वो आउट होती है। तो अब खबर आ चुकी है और जो खबर आई है मेरे ख्याल से हंड्रेड परसेंट हो सकता है। क्यों हो सकता है? क्योंकि जो आज वॉल्यूम आया है ऑलमोस्ट 350 मिलियन करोड़ों क्वांटिटी लोग घर लेके गए, और लोगों का मतलब मेरे से यहाँ रिटेल का नहीं है, रिटेल तो मौका ही नहीं मिला रिटेल को हाथ साफ करने का। क्यों नहीं मिला अभी आपको दिखा देता हूँ चार्ट, आप खुद देखो।
दोस्तों देख सकते हो मैंने ये yes bank का पंद्रह मिनट का चार्ट खोला हुआ है, पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम में आप देख सकते हो एक ही कैंडल ने काम तमाम कर दिया, एक ही कैंडल ने। तो दोस्तों आप देख सकते हो मात्र एक ही कैंडल ने काम तमाम कर दिया। आपको क्या मौका मिला होगा स्टॉक को बाय करने का? पॉसिबल ही नहीं है। जब ये स्टॉक अगर ये न्यूज़ आउट भी हुई होगी साथ आप मेरे ख्याल से मार्केट में उस समय शायद एक्टिवेट भी नहीं होंगे अगर आपने ये न्यूज़ पढ़ी भी होगी। और ये न्यूज़ तो मेरे ख्याल से किसी को पता ही नहीं थी, ठीक है, अचानक से आई। तो भैया मुझे नहीं लगता कि किसी रिटेल ने इसमें पार्टिसिपेट किया है, ठीक है। अगर किया होगा तो भैया वो तो भैया फिर मैं क्या बोलूँ, ठीक है, वो तो भैया मास्टर होगा फिर, ठीक है। अगर आपने किया तो नीचे कमेंट करो, मेरे हिसाब से आपने नहीं किया होगा। और हमें यही करना है अब, अगर आप रिटेल हो, ठीक है, रिटेल कैटेगरी में फॉलो करते हो तो आपको कुछ नहीं करना है, फंसना नहीं है। आपको क्या करना है, आपको सेफ प्ले खेलना है। जो आज डे हाई है स्टॉक का, उसके हाई के ऊपर आप बिड डाल के छोड़ दोगे, कल आएगा तो वेल एंड गुड, नहीं आया तो इग्नोर करना स्टॉक को, ठीक है। अब बाय करने की सलाह मैं क्यों दे रहा हूँ स्टॉक को, आपको याद होगा स्टॉक आपको लगातार में सत्रह रुपये के लेवल से सेल बोला था और मैंने खुद आपको बोला था स्टॉक ग्यारह रुपये के टारगेट दिखा सकता है। हमारा जो पहला टारगेट था स्टॉक में वो चौदह से लेके पंद्रह रुपये के आसपास था, जो अचीव हो चुका है। अब ग्यारह रुपये टारगेट तो नहीं आ पाया, ठीक है, लेकिन वहाँ से रिवर्सल पैटर्न बनने लग गया है बाय की तरफ। अब वो रिवर्सल पैटर्न सक्सेसफुल तो कब होगा, जब ये स्टॉक आज का डे हाई काटेगा। तो मैं आपको अभी दिखाता हूँ स्क्रीन में, तो एक बार वो भी देख लो। और आपको अभी भी वो भी दिखाऊंगा कि आज कितनी क्वांटिटी ट्रेड की गई है और कितने लाख लाख तो नहीं करोड़ों क्वांटिटी लोग घर लेके गए, तो वो भी आपको दिखाऊंगा। तो वीडियो को आप बने रह सकते हो। तो दोस्तों आप देख सकते हो मैंने yes bank का चार्ट खोला हुआ स्क्रीन में। जब ये स्टॉक यहाँ ट्रेड कर रहा था, आपका बहुत क्लियर वर्डों में कहा था स्टॉक को बाय नहीं करना है, ये स्टॉक डेफिनेटली इसको रजिस्टर करके नीचे गिरेगा, और इसने किया भी, ठीक है। दोबारा से ये रजिस्टर कर रहा है, यहाँ पर देख सकते हो आज किया भी है। तो अब आपको क्या करना है, आपको सेफ प्ले खेलना है। जब तक ये स्टॉक सोलह रुपये अस्सी अस्सी पैसे या सत्रह रुपये के ऊपर नहीं जाता है या क्लोज नहीं करता, आप स्टॉक को बाय मत करना। रिटेल के लिए खासकर बोल रहा हूँ, जब तक ये स्टॉक सत्रह रुपये के ऊपर क्लोज नहीं करता है हम स्टॉक को बाय नहीं करेंगे। आप क्यों नहीं करेंगे दोस्तों, मैं आपको एग्जाम्पल बता देता हूँ। देखिए अगर आप ध्यान से देखेंगे दोस्तों, पास्ट में मैंने आपको सेल क्यों दिया था, ये आपको जो लाइन दिख रही है ब्लू कलर की, ये है सेवन मूविंग एवरेज है, ठीक है। ये एक स्ट्रैटेजी है yes bank share में। और मैंने जो कैंडल, ये कैंडल नहीं खोला है, मैंने हैकनशी जैपनीज स्टिक कैंडल स्टिक खोला है, ठीक है। तो जब तक ये स्टॉक इस मूविंग एवरेज के ऊपर क्लोज नहीं करता था, कर देता वॉल्यूम के साथ, तो मैंने बोला था आप स्टॉक को बाय मत करना। तो अगर आप ध्यान से देखो देखोगे तो इसने एक बार भी इस कैंड इस मूविंग एवरेज के ऊपर वॉल्यूम के साथ क्लोज नहीं किया, एक बार भी नहीं किया। और आज दोस्तों इसने वो काम कर दिया है, देख सकते हो ये कैंडल भी क्लोज कर दी। और नीचे अगर आप वॉल्यूम भी देखोगे, वॉल्यूम का भी ब्रेकआउट हुआ है, मैंने इसमें लगा रखा है नीचे भी सेवन मूविंग एवरेज आपको दिख रहा है, सेवन और नाइन का लगा रखा है, इसने भी वॉल्यूम का ब्रेकआउट दिया है, ठीक है। इसलिए कह रहा हूँ कि डेफिनेटली स्टॉक का बाय करके चल सकते हो, लेकिन इसका हाई ब्रेक होना चाहिए। जब तक ये हाई ब्रेक नहीं होगा हम स्टॉक को बाय नहीं करेंगे। और दोस्तों अगर आप ध्यान से देखोगे जो आज वॉल्यूम जनरेट हुआ है, ये लास्ट लास्ट ऑलमोस्ट ढाई महीने का वॉल्यूम ब्रेकआउट भी हुआ है। देख सकते हो दोस्तों जब स्टॉक नीचे गिरा था यहाँ पर, तो दोस्तों अगर आप ध्यान से देखोगे यहाँ कहीं देख सकते हो ये पूरा वॉल्यूम आज पूरा रेंज अब ब्रेकआउट हुआ है, पूरा का पूरा रेंज खत्म कर दिया स्टॉक ने, ठीक है। तो भाई आपको करना क्या है, आपको तब तक बाय नहीं करना है जब तक स्टॉक इस प्राइस के ऊपर नहीं जाता है जो मैंने आपको ये ड्रॉ कर रखी है, जो आज का डे हाई है, ठीक है भाई। तो स्टॉक में आपको प्राइस भी दिख गया, वॉल्यूम का भी ब्रेकआउट हो चुका है, प्लस न्यूज़ का भी ब्रेकआउट हो चुका है, तो तीनों चीज़ें अब मिलती हुई नजर आ रही है। तो डेफिनेटली स्टॉक को बाय करके चल सकते हो, लेकिन आपको अभी भी सेफ प्ले खेलना है। जब तक स्टॉक सत्रह रुपये के ऊपर नहीं जाता स्टॉक को बाय मत करना। ये उनके लिए सलाह है जो व्यक्तियों ने, जिन लोगों ने नई फ्रेश एंट्री करना चाहते हैं, और वो व्यक्ति जिन्होंने पहले से इन्वेस्टमेंट कर रखी है उनके लिए तो भैया मैं क्या राय दूं, जो व्यक्ति नया इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं मैं उनके लिए एडवाइस दे रहा हूँ, ठीक है। अब बात करते हैं कि भैया इसके टारगेट, तो टारगेट मैंने आपको बतला दिए, ये नेक्स्ट रेजिस्टेंस एरिया है बीस रुपये के आसपास। जब तक ये इसके ऊपर नहीं जाता है हम स्टॉक के बारे में और बात नहीं कर सकते। तो अगर आप चाहो तो बीस रुपये से बाईस रुपये के लेवल्स में एक बार प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हो। अगर स्टॉक लास्ट स्विंग तोड़ देता है तो डेफिनेटली हमें ये मैक्स टू मैक्स सत्ताईस रुपये और अट्ठाईस रुपये के टारगेट दिखा सकता है। अब बात करते हैं आज के कामकाज की, भैया आज कैसा ट्रेड हुआ है स्टॉक में, तो वो भी देख लो। ये मैंने पूरा डेटा खोला हुआ है, ठीक है, एनएससी का डेटा है, बीएसई में भी ये ट्रेड होता है। तो दोस्तों देख सकते हो आज की डेट आपको दिखी कि तीस मार्च दो हज़ार इक्कीस और सोलह रुपये चालीस पैसे के आसपास क्लोज हुआ है, ठीक है। अगर बात करते हैं कि आज स्टॉक में क्या क्वांटिटी ट्रेड हुई है, तो दोस्तों आप देख सकते हो ऑलमोस्ट तैंतीस करोड़ तिरसठ लाख तैंतीस हज़ार तीन सौ पैंसठ, थर्टी थ्री करोड़ क्वांटिटी ट्रेड की गई है आज, और उसमें से सोलह करोड़ क्वांटिटी, सोलह करोड़ क्वांटिटी से ज़्यादा लोग घर लेके गए। और दोस्तों आपको बता दिया है मैंने, ये आपको मैंने पहले ही बता दिया है, ऑलमोस्ट फोर्टी एट परसेंट के आसपास लोग घर लेके गए। और मैंने आपको पहले ही बता दिया इसमें जो पार्टिसिपेशन हुआ है मात्र FII और रिटेल और प्लस DII का हुआ होगा, रिटेल का इसमें एक रुपये का इन्वेस्टमेंट नहीं होगा। वो क्यों नहीं होगा वो मैंने आपको अभी बतला दिया था चार्ट के बेसिस में कि पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम में ही एक बड़ी कैंडल बनी, उसमें ही पूरा काम तमाम हो गया, रिटेल को मौका ही नहीं मिला होगा बाय करने का, एंट्री करने का, ठीक है। तो अगर आपको कल मौका मिलता है बाय करने का तो डे हाई के ऊपर आप बाय करके चल सकते हो। अगर डे हाई कटता है तो बाय करना, नहीं कटता तो भूल कर भी एंट्री मत करना, ठीक है, भूल कर भी एंट्री मत करना। अभी भी चेत-, अभी भी आपको चेतावनी दे रहा हूँ, ठीक है। अगर डे हाई कटता है तो तब बाय करना, अदरवाइज भूल जाओ स्टॉक को, ठीक है। मैं अभी भी आपको वार्निंग दे रहा हूँ, जब तक डे हाई नहीं करता है कल का सत्तर रुपये के ऊपर क्लोज नहीं करता है, स्टॉक को बाय मत करना, मत करना, मत करना, ठीक है। आप इसको आप जो मर्जी समझो समझो, ठीक है। तो भाई इस वीडियो को मैं समाप्त करता हूँ। अगर आपको अच्छा लगा वीडियो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलना। मिलता हूँ आपको अपने next video, till then bye bye, thank you so much, safe trading, happy trading and सत्रह रुपये के ऊपर ही बाय करना, उससे पहले मत करना, मत करना, मत करना। Bye bye.